मसाले इतने कीमती क्यों? विभिन्न कारकों के संयोजन के कारण 16वीं शताब्दी में मसाले अविश्वसनीय रूप से कीमती थे। सबसे पहले काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और जायफल जैसे मसाले दुर्लभ थे और अक्सर दूर देशों, मुख्य रूप से ईस्ट इंडीज से आते थे। इन मसालों को यूरोप तक लाने के लिए आवश्यक लंबे और खतरनाक व्यापार मार्गों ने उन्हें दुर्लभ बना दिया और उनकी कीमतें बढ़ा दी। दूसरे, मसालों का उनके पाक, औषधीय और परिरक्षक गुणों के कारण अत्यधिक महत्व है। उनका उपयोग भोजन को स्वादिष्ट बनाने और संरक्षित करने के लिए किया जाता था। मसालों की मांग उनके प्रतीकात्मक महत्व के कारण और भी बढ़ गई। मसाले विलासिता और सामाजिक प्रतिष्ठा से जुड़े हुए थे और उनका सेवन अभिजात वर्ग के बीच एक प्रतिष्ठा का प्रतीक बन गया था। उनकी कमी, उपयोगिता और प्रतीकात्मक महत्व के परिणामस्वरूप मसालों की कीमतें ऊंची हो गई, जिससे नए व्यापार मार्गों की खोज हुई और उनकी आपूर्ति को नियंत्रित करने के लिए साम्राज्यों की स्थापना हुई।